जी फ्रेंड्स, फार्मा की क्यूसी में अगर ऑडिटर आपके रॉ मटेरियल सेक्शन का ऑडिट करे तो सबसे पहले आपसे रॉ मटेरियल की टेस्टिंग रिपोर्ट पूछता है। कोई भी रॉ मटेरियल वो उठा लेता है और कहता है कि इसकी रिपोर्ट मुझे चेक कराओ, और उस रिपोर्ट के अंदर जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं अगर वो तरतीब से सीक्वेंशियल ना हो तो बड़ा वर्स इम्पैक्ट पड़ता है ऑडिटर के ऊपर, वो बहुत से पॉइंट नोट डाउन कर लेता है। तो इसीलिए इन डॉक्यूमेंट को आपको उस रिपोर्ट को किस लिहाज से तरतीब में रखना है और उसमें क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स होते हैं, आज की वीडियो का हमारा फोकस यही है। वीडियो को एंड तक देखिएगा ताकि आपको ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। और आगे चलने से पहले आप देख रहे हैं मेरे चैनल voice of kayani और मैं सफदर खान कियानी। देखिए फ्रेंड्स, जो रिपोर्ट होती है रॉ मटेरियल की, उसमें सबसे पहले आपके पास जो रिसीविंग डॉक्यूमेंट होता है वो होता है जी आर एन, यानी जो वेयर हाउस से आप एक इंटीमेशन रिसीव करते हो उसको जी आर एन भी कहते हैं, एम आर आर भी कहते हैं और इंटीमेशन भी कहते हैं। डिफरेंट टर्मिनोलॉजीज है और थीम सेम है, पर्पस तीनों चीज़ों का एक ही होता है। उस जी आर एन की बेस पे आप सैम्पलिंग करते हैं और फिर उसकी टेस्टिंग प्रोसीड करते हैं। आफ्टर टेस्टिंग फिर उसको आप रिलीज करते हैं। अब इन तीन प्रोसेस पे जो डॉक्यूमेंट साथ साथ होता है उनको तरतीब से रखना बहुत जरूरी है। नंबर वन पे क्या है आपके पास जी आर एन। अब जी आर एन के साथ क्या होता है कि आपको पता है उसके साथ उसका सर्टिफिकेट ऑफ एनालिसिस होना चाहिए। उस रॉ मटेरियल का सप्लायर की तरफ से, मैन्युफैक्चरर की तरफ से सर्टिफिकेट ऑफ एनालिसिस की रिपोर्ट लाजमी लगी होनी चाहिए। इसके बाद और रिक्वायर्ड नेसेसरी डॉक्यूमेंट जो सप्लायर से आते हैं और डिटेल ई एच एस की रिपोर्ट या सेफ्टी डेटा शीट से वो भी साथ होती है, अगर है या नहीं है नो प्रॉब्लम, लेकिन सम केसेस में आती है, तो वो सप्लायर के डॉक्यूमेंट उस जी आर एन के साथ होना बहुत जरूरी है। दूसरा, फिर वेयर हाउस एक इंस्पेक्शन रिपोर्ट फिल करता है उस मटेरियल की, जब वो मटेरियल रिसीव होता है तो उसकी रिपोर्ट उसके बाद लगी हुई होनी चाहिए। अभी मैं आपको बताता हूँ कि क्या क्या डॉक्यूमेंट्स होते हैं और, कि, और उसके साथ किस तरह आपने तरतीब से करना है। फिर उसके बाद आप सैम्पलिंग करते हैं उस रॉ मटेरियल की, डेफिनेटली आपकी एक सैम्पलिंग एनेक्सचर फॉर्मेट पर होती है, जो वेरी इंपॉर्टेंट है। फिर आप उसकी टेस्टिंग करते हैं, जो टेस्टिंग के अंदर जो सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स आप बनाते हैं, एच पी एल सी पे एनालिसिस है, कोई यू वी I D कर रहे हैं, कोई मेल्टिंग पॉइंट नोट कर रहे हैं, जो उनके सपोर्टिंग पेपर हैं जो पॉसिबल होते हैं रजिस्टर में पेस्ट हो जाते हैं, और जो साथ लगने का पूरा ए फोर साइज का पेपर होता है तो वो आप साथ रिपोर्ट के लगाते हैं, वो रजिस्टर में पेस्ट नहीं करते, वो सारे सपोर्टिंग पेपर होने चाहिए। फिर उसके बाद आपकी एनालिसिस रिपोर्ट का एक सर्टिफिकेट निकलता है, वो उसके साथ होना चाहिए। फिर आपके पास एक रिलीज रिपोर्ट निकलती है जो आप सॉफ्टवेयर से निकालते हैं, जिसको हम सैप की रिपोर्ट कह लें या लिम्स की रिपोर्ट कह लें, वो होती है जिस पे आप साइन करके उसको रिलीज करते हैं। फिर एक रिलीज का लेबल, ग्रीन लेबल होता है जो आप वेयर हाउस को देते हैं, अगर उसके दस कंटेनर तो दस कंटेनर के लेबल देते हैं और एक लेबल एक्स्ट्रा बनाते हैं जो आप इस रिपोर्ट के साथ लगाते हैं। ये होते हैं सारे डॉक्यूमेंट्स उस रॉ मटेरियल की रिपोर्ट के अंदर। लेकिन इंपॉर्टेंट चीज ये है कि आपने इसको किस तरतीब से करना है। अगर सारे डॉक्यूमेंट होश पोश है, आगे पीछे टॉप पे आपने सप्लायर का सर्टिफिकेट लगाया हुआ तो वेरी फर्स्ट इम्पैक्ट ऑडिटर कहेगा ये क्या है। अगर आपने टॉप पे कोई सैम्पलिंग रिपोर्ट वेयर हाउस की लगाई, ऑडिटर कहेगा ये ये क्या है। मतलब टॉप पे अगर आपने एच पी सी क्रोमेटोग्राम लगा दिया, दूसरी चीज़ हॉश पॉश ऑडिटर बोलेगा ये क्या चीज़ है, तो इस तरह रिपोर्ट समझ नहीं आती। अब आपको ये नोट करना है कि इस तरतीब में डॉक्यूमेंट आपने किस तरतीब से रखना है। सबसे पहले ऊपर होती जी आर एन, जो सबसे पहले ऑडिटर चेक करता है कि किसकी लॉट नंबर क्या है। जी आर एन में सारी इंफॉर्मेशन इंफॉर्मेशन मेंशन होती है वेयर उसकी तरफ से इसका लॉट नंबर क्या था, सर्टिफिकेट क्या है, बैच नंबर क्या है और क्यू सी नंबर क्या है, और जो वट एवर जो लॉट नंबर वेयर हाउस ने दिया वो क्या है, सारी चीज़ उसके अंदर मेंशन होती है। कितनी क्वांटिटी आई और कितनी रिलीज हुई, सारी स्टेटस उसके ऊपर लिखा होता है, उसकी पोटेंसी क्या है, वो सारी उसके ऊपर आ रही है। तो इसके बाद फिर जो सर्टिफिकेट ऑफ एनालिसिस होता है वहाँ से टैली होता है कि आपने क्या रॉ पास किया और क्या था, क्या रिसीव हुआ और इसका लॉट क्या था, मैन्युफैक्चरिंग सर्टिफिकेट पे क्या है, एक्सपायरी सर्टिफिकेट पे क्या है, मैन्युफैक्चरिंग क्या है, ये सारी चीज़ें नोट होती है। उसके बाद ये सर्टिफिकेट का डॉक्यूमेंट, इसके बाद फिर वेयर हाउस की रिपोर्ट का डॉक्यूमेंट आपके पास होना चाहिए। और वेयर हाउस के लोग जब रिसीविंग के वक्त एक इंस्पेक्शन रिपोर्ट बनाते वो उसके साथ लगी होती है, वो आपके सर्टिफिकेट यानी सप्लायर के डॉक्यूमेंट के नीचे तीसरे नंबर वो होगी। चौथे नंबर पे जब आप उसकी फिर सैम्पलिंग करते हैं, जो आपका सैम्पलिंग एनेक्सर फिल होता है, वेरी इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है ये। अगर डॉक्यूमेंट मिस है तो बहुत गलत इंप्रेशन जाता है कि आपने सैम्पलिंग कैसे की है। तो वो नंबर फोर पे उसके बाद आपका वो सैम्पलिंग एनेक्सर का फॉर्मेट होता है। फिर नंबर फाइव पे आपके सपोर्टिंग पेपर्स होते हैं सारे। आप सपोर्टिंग पेपर्स में क्या हो सकता है, फॉर एग्जांपल आपने एच पी एल सी पे ऐसे किया है, उसका पूरे ऐसे की रिपोर्ट, सारे क्रोमेटोग्राम्स, क्रोमेटोग्राम की भी तरतीब हमेशा याद रखिए, बड़ी तरतीब से होनी चाहिए कि अगर पहले आपका ब्लैंक है, ब्लैंक हो, उसके बाद फिर स्टैंडर्ड के पांच रेप्लिकेट और फिर सैंपल के दो रेप्लिकेट और फिर इन दी एंड ब्लैंक हो या कवरिंग स्टैंडर्ड हो जो आप लगाते हैं, जो आपकी तरतीब है वो उसी लिहाज से सारे डॉक्यूमेंट नंबर पाँच के उसके साथ अटैच होने चाहिए। ऐसा ना हो कि ब्लैंक पीछे है, सैंपल ऊपर है, स्टैंडर्ड नीचे है, इससे भी बुरा इंपैक्ट पड़ता है। अगर ऑडिटर उस क्रोमेटोग्राम को चेक करना चाहे तो उसको होश पोश चीज़ से बड़ा एलर्जी होती है, इसलिए उस डॉक्यूमेंट का तरतीब से होना बहुत ज़रूरी है। नंबर सिक्स पे इसके बाद अगर आपके कोई फॉर एग्जांपल आपने यूवी की आईडी लगाई है, कोई स्कैन लिया उस रॉ मटेरियल का, तो वो स्कैन की रिपोर्ट उसके साथ लगी होनी चाहिए। इसके अलावा कोई और आईडी आपने लगाई है, कोई मेल्टिंग पॉइंट की बड़ी रिपोर्ट आई है, कोई और अदर थिंग्स जो आपने टेस्ट किया जिसका जैसे फॉर एग्जांपल आप एफ टी आर निकालते हैं, उसका ये तो वेरी इंपॉर्टेंट चीज़ है। ये एफ टी आर की रिपोर्ट जितने क्रोमेटोग्राम जो एफ टी आर के जितने स्पेक्ट्रम आते हैं आपके पास, दस कंटेनर एक्टिव है तो दस के दस स्पेक्ट्रम होने चाहिए और तरतीब से याद रखिएगा एक दो तीन चार नंबर ऑफ कंटेनर उसके ऊपर लाजमी मेंशन होना चाहिए। अगर उस पर नंबर ऑफ कंटेनर मेंशन नहीं है तो वो स्पेक्ट्रम का होना बेकार है। वो एफ टी आर के जो स्पेक्ट्रम होते हैं नंबर सिक्स पे, वो भी इस नंबर सिक्स वाले डॉक्यूमेंट के अंदर जो सपोर्टिंग पेपर है उसके साथ वो भी होना चाहिए। यानी ये सारे सपोर्टिंग पेपर उसके बाद हो। इसके बाद फिर आपकी एक रिलीज रिपोर्ट निकलती है जो आप सर्टिफिकेट ऑफ एनालिसिस बनाते हो उस रिपोर्ट का। वैसे तो सर्टिफिकेट ऑफ एनालिसिस सबसे ऊपर लगा दो तो अच्छी बात है, लेकिन सबसे ऊपर जी आर एन पे तो कोई इशू नहीं है।
ठीक है, नंबर सिक्स पे आपका सर्टिफिकेट ऑफ एनालिसिस होता है। नंबर सेवन पे जो आपकी सैप की रिपोर्ट निकलती है वो भी सर्टिफिकेट की फॉर्म में होती है। अगर आप सैप से नहीं निकालते फिर आप मैनुअल बना रहे होते तो वो एंड पे आपकी रिपोर्ट आती है जिसपे आपके सिग्नेचर होते हैं, जिसमें सारे टेस्ट मेंशन होते हैं कि क्या क्या टेस्ट है, उसके लिमिट्स क्या आती हैं, उसके उनकी स्पेसिफिकेशन क्या आती है और क्या क्या रिजल्ट आए, वो सारे उसके ऊपर मेंशन होते हैं। आपके साइन होते हैं, काउंटर साइन होते हैं, फिर आपके बॉस के साइन होते हैं और वो रिलीज होता है। इसके बाद ये हो गए आठ डॉक्यूमेंट। फिर नोवा डॉक्यूमेंट जो बड़ी इंपॉर्टेंट वो रिलीज टैग है आपका, जो आपने वेयर हाउस को दिया होता है, वो एक रिलीज टैग सबसे टॉप पे लगा हुआ होना चाहिए। ठीक है, जब आप जी आर देते हैं तो ये है फ्रेंड्स उन डॉक्यूमेंट की तरतीब वेयर हाउस के डॉक्यूमेंट के साथ जो आपका रॉ मटेरियल आपके पास रिसीव होता है, जिसको आप टेस्ट करते हैं और कंपाइल करते हैं, इस तरतीब से हमेशा रखिए, क्योंकि ऑडिटर इस रिपोर्ट को सबसे पहले चेक करता है। फिर इस रिपोर्ट की बेस पे वो आपके इसी रॉ डेटा के रजिस्टर पे जाता है। अगर और रजिस्टर पे भी मैं नहीं जा रहा कि उस तरतीब को आपको किस तरह रखना है, अगर वो क्यूरीज होगी तो मैं आपको रजिस्टर का बताऊंगा कि आपने रजिस्टर को किस तरह मेंटेन करना होता है। आज मेरा फोकस था कि आपके रिपोर्ट समझाऊं कि आपने रॉ मटेरियल की रिपोर्ट को किस तरह फोकस करना होता है, किस तरह तरतीब से करना होता है और किस तरह आपने सारे पेपर्स को अटैच करना होता है। होपफुली ये कंसेप्ट आपको क्लियर हो गया होगा। इसी तरतीब से हमेशा क्यूसी के अंदर जो भी रॉ मटेरियल रिलीज करें उनकी तरतीब ऐसे ही रखें तो ऑडिटर पे भी और आपके अपने लिए भी बड़ा अच्छा इंप्रेशन आ रहा होता है। वीडियो को एंड करते हैं, लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए और जो लोग चैनल पर न्यू है सब्सक्राइब लाजमी कीजिए ताकि इस तरह की टेक्निकल वीडियोस आप तक पहुंचती रहे। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।